Hello lovely friends, welcome and welcome back to my channel Sia's world. So friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैंने रिसेंटली nykaa से क्या मंगवाया है। एक्चुअली ये जो प्रोडक्ट था मुझे मंगवाना था, लेकिन इस प्रोडक्ट के चक्कर में मुझे एक और प्रोडक्ट मंगवाना पड़ गया, because आप जानते हैं कि nykaa वालों की पॉलिसी है कि आपको 700 तक की शॉपिंग करनी होती है। मीन्स कि आपकी जो शिपिंग पड़ती है 500 से कम में पड़ती है और मुझे शिपिंग चार्जेस नहीं देने होते। तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं तभी अपना ऑर्डर प्लेस करूँ जब मेरी जो अमाउंट है 500 या 500 से अबव बन जाए। लेकिन ये जो प्रोडक्ट था ये 500 से कम का था, तो मुझे जो सेकंड प्रोडक्ट है वो ऐड ऑन करना पड़ा। लेकिन फिर भी फ्रेंड्स ये जो सेकंड प्रोडक्ट है ये काम आ ही जाता है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ सबसे पहले सेकंड प्रोडक्ट जो कि मैंने मंगवाया है मेरे फर्स्ट प्रोडक्ट के साथ। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैंने जो मंगवाया है वो है लक्स का ये बॉडी सोप। ये है Lux creamy perfection for smooth fragrant skin white rose and Swiss moisturisers. तो फ्रेंड्स ये जो सोप है इसकी क्वांटिटी है 125 ग्राम। इसमें आई थिंक 75 ग्राम वाला भी आता है, वो छोटा आता है, और ये इसकी बड़ी पैकेजिंग है। और इसकी जो एमआरपी है वो है सेवेंटी रुपीज़। यस फ्रेंड्स, ये मुझे सेवेंटी रुपीज़ का ही मिला है, मुझे इस पर कोई ऑफ नहीं मिली थी। और इसके मैंने टू सोप्स मंगवाए हैं एक्चुअली। तो एक सोप डालने पर भी मेरा जो अमाउंट था 500 नहीं बन पा रहा था, सो मैंने ये टू सोप्स मंगवाए हैं लक्स के, और काफ़ी अच्छी फ्रेगरेंस है इसकी। अगर आप इसे ट्राई करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं उस प्रोडक्ट की जो कि मैंने मंगवाना था। तो यस फ्रेंड्स, मैं बात कर रही हूँ ऑक्सी लाइफ की, सीधा है ना, <laughs> यस, ऑक्सी लाइफ की ब्लीच की। और आप देख सकते हैं कितनी बड़ी पैकेजिंग मैंने इस बार मंगवाई है और इसे मैं फर्स्ट टाइम ट्राई करने वाली हूँ। ये है OxyLife salon professional spot reduction cream bleach system with active oxygen. और फ्रेंड्स इसकी जो एमआरपी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। इसकी एमआरपी एक्चुअली है फाइव हंड्रेड रुपीज़, लेकिन ये मुझे I think ten percent off पे मिला, फिफ्टीन परसेंट ऑफ पे मिला है, तो ये मुझे फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का मिला है। और साथ ही फ्रेंड्स इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो है एक साल की। यस फ्रेंड्स, इस पे लिखा हुआ है कि आ, मैं इसे बारह दो हज़ार बाईस तक यूज़ कर सकती हूँ, मीन्स कि दिसंबर 2022 तक। और 2022 तो फ्रेंड्स स्टार्ट हो चुकी है, तो मेरे पास आप मान लीजिए कि टेन मंथ्स है इसे यूज़ करने के लिए। साथ ही फ्रेंड्स इसके अंदर आपको काफ़ी कुछ मिल जाता है और इसकी पैकेजिंग भी मैं आपको दिखा दूं कि इतनी बड़ी पैकेजिंग है। इसमें जो स्मॉल क्वांटिटी है मुझे नहीं पता कि मार्केट में मिलती है या नहीं मिलती, लेकिन ऑनलाइन मुझे इसकी स्मॉल पैकेजिंग नहीं मिली। सो, मुझे ये दिखा बड़ा पैकेज, तो मैंने इसे बाय कर लिया है। तो चलिए अब इसे अंदर से ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें आपको क्या-क्या मिलता है।
सो ये है Oxylife salon professional spot reduction cream bleach system with active oxygen. तो जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे मेंशन है कि ये जो ब्लीच है ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं इसे फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही हूँ तो मैं अभी आपको श्योरली नहीं कह सकती ये स्किन टाइप्स के लिए है या फिर नहीं। अभी मैं इसे अपनी स्किन पे यूज़ करके देखूँगी, ट्राई करके देखूँगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इसकी एमआरपी मेंशन है फाइव हंड्रेड रुपीज़ और साथ ही फ्रेंड्स ये पैराबिन फ्री है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है और ये ऑल स्किन टाइप्स के लिए यहाँ पे मेंशन है। और साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी मेंशन है इसमें आपको क्या क्या मिलता है। इसका जो टोटल वेट है वो है थ्री फोर्टी फाइव ग्राम। इसमें आपको जो क्रीम ब्लीच मिलती है वो टू हंड्रेड टेन ग्राम मिलती है। पाउडर एक्टिवेटर आपको थर्टी ग्राम मिलता है जिसकी आपको टू पैकेजिंग्स मिलती हैं। साथ ही फ्रेंड्स आपको प्री ब्लीच क्रीम मिलती है थर्टी फाइव ग्राम की, स्पॉट रिडक्शन क्रीम मिलती है थर्टी फाइव ग्राम की, एक्टिव सीरम थर्टी फाइव ग्राम मिलता है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको अंदर से दिखा देती हूँ अंदर से ये किस तरह की है। अंदर से हमें सबसे पहले मिलता है इस तरह से एक जार जिसमें आपको ब्लीच दी गई है। तो ये जो ब्लीच है ये आपके स्पॉट रिडक्शन में वर्क करती है, लेकिन देखेंगे कि ये कितना वर्क करती है। तो फ्रेंड्स ये जार जो है अच्छा खासा है, काफ़ी अच्छी खासी क्वांटिटी है। तो आ, ये एक्चुअली सैलून में ही यूज़ होता है, लेकिन मैंने इसे मंगवाया है ट्राई करने के लिए because इसकी छोटी पैकेजिंग मुझे नहीं मिल रही थी। तो देखूँगी अब ये किस तरह से वर्क करती है। साथ ही फ्रेंड्स इसके अंदर आपको मिल जाता है ये इस तरह से एक बाउल सा मिलता है जिसके अंदर आप अपनी जो ब्लीच है वो बनाकर अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही आपको इसके अंदर कुछ स्पैचुला वगैरह भी मिला होगा, चलो वो मेरे हाथ में जब आएगा तब निकाल दूंगी। तो इसके बाद फ्रेंड्स मेरे हाथ में इस वक्त आ रहा है टू नंबर आया है, तो हम वन बाय वन ही देखते हैं। ये है थ्री नंबर एंड ये है फर्स्ट नंबर। ओके, तो फर्स्ट नंबर में फ्रेंड्स हमें मिलती है यहाँ पे spot reduction pre bleach cream, means कि जिसको आपको ब्लीच करने से पहले जिस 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 एरिया में आपने ब्लीच करनी है वहाँ वहाँ पे इसे अप्लाई करना है। और यहाँ पे ये भी मेंशन होगा कि आपको इसे मसाज नहीं करना, स्किन में एब्जॉर्ब नहीं करना, जस्ट आपको एक लेयर अप्लाई करनी है इसकी। तो ये आपकी एक प्री ब्लीच क्रीम है। सेकंड में फ्रेंड्स आपको मिलती है यहाँ पे एक्टिव सीरम, ये एक्टिव सीरम है और इसको आपको अपनी ब्लीच के बीच में मिक्स करके फिर अप्लाई करना है। अभी मैं आपको बताऊंगी, पहले मैं आपको दिखा देती हूँ क्या क्या है। और साथ में फ्रेंड्स आपको एक स्पॉट रिडक्शन क्रीम मिलती है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे ये एक्टिवेटर्स के, पाउडर एक्टिवेटर्स के टू पैकेजिंग्स मिलते हैं।
तो वैसे तो फ्रेंड्स हमारी ब्लीच में एक ही एक्टिवेटर जो होता है वो इनफ होता है, लेकिन जैसे कि ये बड़ी पैकेजिंग है तो इन्होंने दो जो है पाउडर एक्टिवेटर दिए हुए हैं तो वैसे भी फ्रेंड्स ये बच जाता होता है लास्ट में। इसके बाद फ्रेंड्स इसमें है एक स्पैचुला जिसमें आपको एक बड़ा स्पून छोटा स्पून एक साथ दिया गया है। तो इसके साथ आप अपनी ब्लीच निकालें और इसके साथ आप एक्टिवेटर निकालें। और साथ में ये आपको एक मैनुअल दिया गया है जिसमें सब कुछ मेंशन है। तो चलिए ये मैनुअल की बात आज कर लेते हैं। तो मैनुअल में फ्रेंड्स हर तरह से आपको आप किसी भी लैंग्वेज के हों, आपको हर लैंग्वेज में यहाँ पे मिल जाता है कि आपको इसे कैसे यूज़ करना है। तो हम थोड़ा सा फ्रेंड्स देखते हैं कि हमारी जो लैंग्वेज है वो कहाँ पे है। तो ये रही। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मेंशन है कि अगर आप इसे पहली बार यूज़ कर रहे हैं तो पैच टेस्ट ज़रूर करें। तो मैं इसका पैच टेस्ट पहले करूँगी, उसके बाद ही इसे अपने फेस पे अप्लाई करूँगी और इसे अपने बाहाँ पे लगाएँ। मीन्स कि आप इसे कोनी पे लगा के देख सकते हैं, मीन्स कि एल्बो पे लगा के देख सकते हैं। यदि बहुत इरिटेशन होती है तो आपको इस प्रोडक्ट से एलर्जी है। अगर ज़्यादा इरिटेशन होती है तो इस प्रोडक्ट को ना लगाएँ और इसका यूज़ ना करें। साथ ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ ज़रूरी बातें हैं जो यहाँ पे इन्होंने मेंशन की हुई हैं और मोस्टली हम इस मैनुअल को पढ़ते नहीं हैं, लेकिन आज चलो मेरे हाथ में लगा है तो मैं आपको बता देती हूँ कि ब्लीचिंग के दौरान हल्की जलन होना चिंता की बात नहीं है, because activator की वजह से हमारी स्किन पे हल्की हल्की इरिटेशन तो होती है, सो थोड़ी देर बाद वो ओके हो जाती है। लेकिन अगर ज़्यादा आपको जलन हो रही है तो आपको वो प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना। और साथ ही फ्रेंड्स इसमें यह भी मेंशन है कि आपको ब्लीचिंग हर दो से तीन सप्ताह में एक बार करनी है। दो से तीन सप्ताह मीन्स दो से तीन हफ्ते में एक बार। लेकिन मैं आपको कहूँगी कि आप इसे एक मंथ में या फिर दो मंथ के बाद ही करें, because ज़्यादा ब्लीच करना भी हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं है, because इसमें जो एक्टिवेटर होता है वो हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं होता। तो मैं यही कहूँगी कि आप ब्लीच जब भी करें एक महीने बाद या दो महीने के बाद ज़रूर करें। वैसे मैं दो महीने के बाद ही करती हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मेंशन है कि ब्लीचिंग के बाद पाँच घंटों तक साबुन नहीं लगाएं। ये भी काफ़ी अच्छा पॉइंट है फ्रेंड्स, आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि ब्लीच करने के बाद आपको फेस पे कोई फेस वॉश वगैरह नहीं लगाना, कुछ भी नहीं अप्लाई करना और साथ ही आपको धूप में भी नहीं जाना। ब्लीच का मिश्रण आंखों के पास नहीं लगाएं। यस फ्रेंड्स, आपको ब्लीच जो होती है वो अपने आईब्रोज के पास और अपनी आईज़ के आसपास नहीं लगानी चाहिए। जस्ट आपको अपने आईज़ के आसपास से नीचे लगानी चाहिए, मीन्स कि अपने फेस फेस पे जहाँ पे आपको लगता है कि आपको ब्लीच की ज़रूरत है वहाँ पे लगानी चाहिए। और आईब्रोज़ का भी फ्रेंड्स ध्यान रखना चाहिए, because eyebrows पे अगर एक बार ब्लीच लग जाए तो आपके जो आईब्रोज़ के हेयर हैं वो ब्राउन होने या वाइट होने शुरू हो जाते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें। तो चलिए अब आगे बात कर लेते हैं कि इसे हमको किस तरह से यूज़ करना है, वो भी यहाँ पे मेंशन है। तो ये रहा फ्रेंड्स वो सेक्शन। तो सबसे पहले यहाँ पे मेंशन है कि आपको सबसे पहले अपने फेस को नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको bleach cream, pre bleach cream जो है, जो कि फर्स्ट नंबर था, मैं आपको साथ साथ बताती जाती हूँ, ये वाला नंबर फर्स्ट नंबर, ये जो है ये आपको पहले अपने जिस जिस हिस्से में आपको ब्लीच करना है वहाँ पे लगाएं और त्वचा पे जो क्रीम है वो मालिश नहीं करें, मसाज नहीं करें। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको इसे स्किन में एब्जॉर्ब नहीं करना, मसाज नहीं करना, जस्ट एक लेयर बनानी है इसकी, ओके। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, इसके बाद आपको अपनी ब्लीच लेनी है, इस तरह से ये ब्लीच लेनी है आपको, और फिर आपको पाउडर एक्टिवेटर लेना है और उसका आपको जो अनुपात दिया गया है, जो रेशो दिया गया है वो सेवन रेशो वन दिया गया है। मीन्स कि आपको एक्टिवेटर बड़ा ही थोड़ी मात्रा में लेना है और फिर इसको मिक्स कर लेना है इस ट्रे के अंदर। और फिर फ्रेंड्स इसमें आपको डालना है एक ग्राम एक्टिव सीरम, जो कि था हमारा सेकंड नंबर। मीन्स कि आपको वैसे तो मोस्टली जो होता है हम इसमें सीरम दिया गया है स्पेशली, लेकिन मोस्टली ब्लीच में सीरम नहीं होता। तो आपको जब ब्लीच रेडी करनी है तो ब्लीच के अंदर आपको एक्टिवेटर के साथ साथ एक ग्राम सीरम भी डालना है। तो फ्रेंड्स इसको फिर आपको स्पैचुला से अच्छे से मिक्स करना है और यहाँ पे स्पेशली मेंशन है कि आपको दो मिनट तक इसको मिक्स करना है। कहीं होते हैं कि फटाफट से बस मिक्स किया और फेस पे अप्लाई कर दिया, नहीं फ्रेंड्स, आपको ब्लीच को अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद जब आपकी क्रीम अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद ही आपको ब्लीच को अप्लाई करना है। तो यहाँ पे फिर से इन्होंने बोला हुआ है कि आपको आईब्रो और आंखों में मिश्रण नहीं लगने देना। फ्रेंड्स प्लीज़ इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, because ये जो ब्लीच होती है हमारे फेस को ग्लोइंग तो बना देती है, लेकिन साथ साथ ही कहीं ना कहीं आपके फेस के जो हेयर्स होते हैं उनको थोड़ा सा नुकसान भी पहुंचाती है, जैसे कि आईब्रोज़ के आइज़ को नुकसान, क्योंकि कईयों की आइज़ में जलन भी होती है, पानी भी निकलता है, तो इसी वजह से निकलता है कि अगर आप आइज़ के पास ब्लीच लगा लेते हैं तो आपकी आइज़ को नुकसान हो सकता है। सो प्लीज़ इस बात का ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स आपको मिक्स करने के बाद जहाँ जहाँ पे आपको ब्लीच करनी है वहाँ वहाँ पे इसे अप्लाई कर लें। और साथ ही फ्रेंड्स जब आपको जितना टाइम दिया गया है, जैसे पंद्रह मिनट दस मिनट, मोस्टली जो मैक्सिमम टाइम होता है वो पंद्रह मिनट ही होता है, इससे ज़्यादा ब्लीच को नम लगा रहने ना दें। उसके बाद फ्रेंड्स आपको नॉर्मल पानी से फेस वॉश कर लेना है और उसके बाद आपको थर्ड नंबर लगाना है जो कि है इसकी spot reduction cream, this one. तो फ्रेंड्स वैसे तो एक पोस्ट ब्लीच क्रीम होती है, एक प्री ब्लीच क्रीम होती है, तो इसमें पोस्ट की जगह यहाँ पे स्पॉट रिडक्शन क्रीम दी गई है जो कि आपको लास्ट में अप्लाई करनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो हो गया हमारा अप्लाई करने का सिस्टम। लेकिन साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पे ये भी मेंशन है कि कौन सी स्किन टोन को कितने टाइम के लिए इसे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मेंशन है कि अगर आपकी स्किन टोन जो है वो डार्कर है तो आपको अप टू टेन मिनट्स तक इसे अप्लाई करके रखना है। वीटी स्किन टोन वाले अप टू फिफ्टीन मिनट्स और फेयर स्किन टोन वाले एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स और मोर। लेकिन फ्रेंड्स मैं कहूँगी कि फिफ्टीन मिनट्स इनफ है आपकी स्किन टोन के लिए, सो आप इसे फिफ्टीन मिनट्स तक ही अप्लाई करके रखें। तो ये था फ्रेंड्स, ये इसका मैनुअल था जिसमें सारा कुछ मेंशन था। तो आज की वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया है कि OxyLife bleach के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। तो फ्रेंड्स इसका जो रिव्यू है वो मैं आपके साथ अब शेयर करूंगी जब मैं इसे यूज़ करके देखूंगी।
सो फ्रेंड्स, अगर आप इस ब्लीच का रिव्यू देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं इसका रिव्यू आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, यूजफुल लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड यस फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आने वाला है give away, so stay tuned, videos को वॉच करते रहिएगा। सो मिलते हैं हमारी नई वीडियो के साथ। Thank you friends, bye bye.